नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है शिक्षा प्रवाह की एक नई वीडियो में। तो बेटा अभी आप लोगों का 18 तारीख को है board exam class twelfth painting fine arts. तो आप लोगों को चाहिए थे कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स, जिनको पढ़ने के बाद आपको बाकी सिलेबस को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह के कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं, तो उन सभी क्वेश्चंस को हम यहाँ पर एक बार देखेंगे और समझेंगे कि हमें उनके आंसर्स को किस तरीके से लिखना है। इसी के साथ ही साथ बेटा आपके पूरे सिलेबस की वीडियोस शिक्षा प्रवाह पर पड़ी हुई हैं, प्लेलिस्ट में आप लोग जाइएगा और वहाँ पर CBSE painting 11th and 12th वाले फोल्डर को ओपन कीजिएगा, वहाँ पर आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे जो आपके सिलेबस से हैं। टॉपिक वाइज भी मिल जाएंगे, क्वेश्चन एंड आंसर्स का सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में भी वीडियोस का लिंक डाल दूंगी। शिक्षा प्रवाह पर बेटा अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, जिससे कि आपको आपके model test paper, practice paper और आप जो बोर्ड का पेपर दे करके आएंगे उसका सॉल्यूशन भी आपको यहाँ पर मिलेगा। इसके अलावा पूरा सिलेबस यहाँ पर painting का कराया जाता है, CBSE, RBSE और NIOS में जो हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए भी। तो सबसे पहला क्वेश्चन, अ, जो मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में लेकर के आई हूँ वो है राजस्थानी कला शैली का उद्भव एवं विकास का संक्षिप्त विवरण कीजिए। सबसे पहले आपका जो सिलेबस है उसको समझते हैं। तो आपका सिलेबस, अ, एक तो, अ, मतलब जो आर्टिस्ट है और उनकी कृतियाँ हैं वो है, और दूसरा है शैली और उन शैलियों में लगभग कैसे चित्र बने हैं। सबसे पहले आ जाता है राजस्थानी, फिर पहाड़ी, फिर मुगल, फिर दक्षिणी और उसके बाद आ जाता है जो आधुनिक कला की तरफ चला जाता है बंगाल शैली। तो ये सारे लगभग लघु चित्र शैली हैं। उसके बाद हमारा सिलेबस बटा हुआ है आर्टिस्ट और उनकी पेंटिंग्स, ग्राफिक पेंटिंग्स और, अ, जो आपके स्कल्पचर हैं, है ना। तो वो तीन चैप्टर हैं जिसके अंदर आप चित्रकारों को, ग्राफिक, अ, पेंटर्स को और स्कल्पचर आर्टिस्ट को पढ़ रहे हैं और उनकी कृतियों को पढ़ रहे हैं। ये एक छोटा सा सिलेबस है, तो इसको और ज़्यादा छोटा करने का कुछ बहुत ज़्यादा मतलब है नहीं, बहुत पतली सी बुक है और मात्र 30 नंबर का आपका पेपर आने वाला है। तो लघु चित्र शैली के बारे में आप लोगों को पता है कि लघु चित्र शैली क्या होती है। तो छोटे आकार के चित्रों को, अ, जो बनाया जाता है और टेम्परा तकनीक से उसके अंदर रंग भरा जाता है वो कहलाती है लघु चित्र शैली। ये किसी दीवार पर, पहाड़ पर या शिला पर नहीं बनाई जाती, मुख्यतः ये कागज़ पर बनाई जाती है। इसके अलावा आपको कपड़े और कैनवास पर भी छोटे आकार के चित्र बने हुए मिल जाएंगे।
तो अब राजस्थानी शैली का उद्भव कब हुआ? पंद्रहवीं शताब्दी में हुआ राजस्थानी शैली का उद्भव। और कौन से केंद्र पर हुआ? पंद्रहवीं शताब्दी के आरंभ में। एक चोर पंशिका है और सुपासनाचर्यम है, वो कुछ आरंभिक ग्रंथ थे जिसके अंदर लघु चित्र मिले थे, जिसको हम राजस्थानी शैली का कह सकते हैं। लेकिन राजस्थानी शैली का ही एक केंद्र था जिसका नाम है मेवाड़। मेवाड़ जो कि उदयपुर में पड़ता है, यहाँ पर सबसे पहले राजस्थानी चित्र, लघु चित्र बनने शुरू हुए। और कौन सी शताब्दी में शुरू हुए? पंद्रहवीं शताब्दी में। और बिल्कुल सटीक चित्र आपको देखने मिल जाएंगे 1555 में पालम भागवत एक ग्रंथ है जिसके अंदर आपको राजस्थानी शैली का लघु चित्र देखने मिल जाएगा। लेकिन इससे पहले भी सुपहासनाचर्यम और चोर पंसिका नामक ग्रंथ में चित्र बन चुके हैं राजस्थानी शैली का। फिर उसके बाद धीरे धीरे इसका विकास होता गया, आगे बढ़ता गया और मेवाड़ के बाद बूंदी, जोधपुर, बीकानेर, कोटा, इधर इधर बहुत सारे चित्र बने जो राजस्थानी लघु चित्र शैली के ही कहे जाते हैं, क्योंकि उपकेंद्र हो गए। मुख्यतः चार भागों में ये चीज़ बटी हुई है, मेवाड़, मारवाड़ और ढूंढाड़ और हाड़ौती। इन चार केंद्रों में कुछ कुछ केंद्र हैं जहाँ पर हमें चित्र देखने के लिए मिलते हैं। और जो सबसे सुंदर चित्र राजस्थानी शैली में देखने मिलते हैं वो मिलते हैं किशनगढ़ में। किशनगढ़ में जो चित्र बने हैं वो संपूर्ण राजस्थानी शैली में सबसे सुंदर चित्र हैं। और अगर पूरी राजस्थानी शैली का सबसे सुंदर चित्र की अगर बात की जाए तो वो है बनी ठनी राधा, जिसको हम राधा बनी ठनी के नाम से भी जानते हैं। ये था आपका फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है आपका, किशनगढ़ शैली या जोधपुर कला शैली की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। देखिए जो आपके सिलेबस में है वो है मेवाड़, बूंदी, जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़ और जयपुर। कोटा आपके शैली में, कोटा आपके सिलेबस में नहीं है इस बारी। तो ये जो छह शैलियाँ हैं उसके अंदर से जो दो मुझे ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगी वो है किशनगढ़ और जोधपुर। लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहूँगी कि जयपुर कला शैली के बारे में आपसे नहीं पूछा जाएगा। संभावना है कि आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन जिसकी ज़्यादा संभावना है वो है किशनगढ़ और जोधपुर। तो किशनगढ़ के बारे में बताना है और जोधपुर के बारे में बताना है।
तो जोधपुर में जो कला शैली की शुरुआत हुई थी वो सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में हुई थी और यहाँ पर जो चित्र बने हैं वो रागमाला पर अधिक चित्र बने हैं। कहाँ पर? जोधपुर कला शैली में। और क्योंकि जोधपुर बहुत ही ज़्यादा रेतीला एरिया है तो इस वजह से यहाँ के जो चित्र हैं उनका जो बैकग्राउंड है वो अधिकतर पीले रंगों से दिखाया गया है। इसके अलावा यहाँ पे बारहमासा, रामायण और देवी देवताओं पर आधारित चित्र भी बहुत ज़्यादा मात्रा में बने हैं। जोधपुर शैली में जो महिलाएं हैं वो लगभग कुछ पुरुष के जैसे हष्ट पुष्ट यहाँ पर बनाई गई हैं। जोधपुर कला शैली का जो प्रमुख चित्र है वो है ढोला मारू। ठीक है, यहाँ पर ढोला मारू बहुत अधिक मात्रा में चित्रित किया गया है। जो ढोला मारू आपके सिलेबस में है, जिसको मारू रागनी के नाम से भी जानते हैं, वो आप मेवाड़ शैली में पढ़ोगे, लेकिन इस विषय पर सर्वाधिक चित्र जयपुर कला शैली में, जोधपुर कला शैली में बनाया गया है। सेकंड है आपका किशनगढ़ शैली। तो किशनगढ़ शैली संपूर्ण राजस्थान की सबसे सुंदर कला शैली है। यहाँ पर बहुत सुंदर चित्र बने हैं और जो लघु चित्र हैं वो यहाँ पर कुछ बड़े आकार में बने हैं बाकी शैलियों से। इस शैली का जो चरम समय था, किशनगढ़ शैली का जो चरम समय था वो माना जाता है 1760 में। एक राजा सावंत सिंह के समय पर इस कला का बहुत अधिक विकास हुआ और जो प्रमुख चित्रकार हैं यहाँ पर वो हैं निहाल चंद। निहाल चंद किशनगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार हैं। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सुंदर नारी चित्रांकन हुआ है, मतलब नारी के सौंदर्य को बहुत अच्छी तरह से दिखाया गया है किशनगढ़ शैली में। यहाँ पर जो प्रमुख विषय हैं जिन पर चित्र बनाया गया है वो है आखेट दृश्य, राधा और कृष्ण पर आधारित चित्र और यहाँ पर राजा सावंत सिंह के भी बहुत अधिक मात्रा में व्यक्ति चित्र बने हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है बनी ठनी, चौगान प्लेयर्स और मारू रागनी चित्रों का संक्षिप्त विवरण कीजिए। देखिए आपके सिलेबस में कुछ पांच चित्र हैं, जैसे झूले पर कृष्ण और मारू रागनी, राधा बनी ठनी, चित्रकूट में भरत राम से मिलते हुए और चौगान प्लेयर्स। तो इनमें से जो तीन महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो हैं बनी ठनी, चौगान प्लेयर्स और मारू रागनी। इनका विवरण आपको देना है। तो बनी ठनी आपको पता है निहाल चंद ने बनाया था, किशनगढ़ शैली का चित्र है, राधा के रूप में बनाया गया है इस चित्र को, बनी ठनी को राधा बोला जाता है। नीली ओढ़नी पहन रखी है, सीधे हाथ में दो कमल की कली पकड़ी हुई है, उल्टे हाथ में और सीधे हाथ से उसने अपना दुपट्टा मतलब अपनी ओढ़नी को पकड़ा हुआ है, आभूषण पहने हुए हैं, अधखुली आंखें हैं, पतले तीखे नैन नक्श हैं, ठीक है, नारंगी रंग की ओढ़नी चुन चोली है। तो इस तरह से आपने बनी ठनी का विवेचन दे देना है। चौगान प्लेयर्स जो है जोधपुर शैली का चित्र है, पीछे से जो बैकग्राउंड है हरा है, देवनागरी लिपि में ऊपर कुछ कुछ लिखा है। छह घोड़े हैं जिनके कलर अलग हैं और छह राजकुमारियां हैं, ठीक है, जिनके परिधान अलग हैं। घोड़े दौड़ती हुई अवस्था में हैं, परिधान उड़ रहे हैं जिससे हवा के वेग का पता चल रहा है। छह स्टिक उन्होंने पकड़ी हुई हैं अपने हाथों में और एक गेंद को नियंत्रित करने का प्रयास कर रही हैं। टेम्परा शैली में बना हुआ है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। अठारहवीं शताब्दी का ये चित्र माना जाता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं मारू रागनी की तरफ। तो ये एक वही कथा है जो कि जोधपुर में बहुत अधिक बनाई गई है, लेकिन जो आपके सिलेबस में मारू रागनी आप पढ़ रहे हो मेवाड़ शैली की है। पीछे पीले रंग का रेत का टीला दिखा रखा है, क्योंकि जोधपुर की कहानी है तो जोधपुर में पीले रंग का रेत है। तो और एक ऊंट पर सवार राजा और रानी या फिर राजकुमार और राजकुमारी, जो राजकुमार हैं वो राजकुमारी को अपने साथ उनके राज्य से भगा करके ऊंट पर लेकर के जा रहे हैं। उनके साथ उनके अंगरक्षक भी हैं, ऊंट चलाने वाला व्यक्ति भी है और एक सफ़ेद कुत्ता भी दौड़ता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो साहबदीन ने इस चित्र को बनाया है कागज पर जल रंग से अठारहवीं शताब्दी में, टेम्परा तकनीक से, और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में ये चित्र सुरक्षित है। जो अंगरक्षक हैं उनके हाथों में तलवार है, गतिशील मुद्रा में उनको बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, पहाड़ी लघु चित्र शैली के उद्भव एवं विकास का वर्णन कीजिए। तो अब जैसे राजस्थानी शैली का उद्भव विकास हुआ उसी तरह से पहाड़ी शैली का उद्भव विकास हुआ, लेकिन कब हुआ? सोलह सौ नब्बे ईस्वी, सोलह सौ नब्बे ईस्वी में पहाड़ी कला का विकास हुआ। जिस तरह से मेवाड़ सबसे पहले कला केंद्र रहा राजस्थानी शैली का, तो पहाड़ी शैली में रहा बसोली। बसोली कला केंद्र सबसे पहला कला केंद्र रहा जहां पर पहाड़ी चित्र बनाए गए, ठीक है। और बिल्कुल ही लोक कला जो थी, मतलब अमिश्रित चटक रंगों का प्रयोग यहाँ पर किया गया बसोली में। और उसके बाद धीरे धीरे गुलेर में, कांगड़ा में, चंबा में, है ना, नूरपुर, इन सब इन सब जगहों पर पहाड़ी लघु चित्र शैली आई। और आपके सिलेबस में कौन कौन सा है? बसोली, गुलेर, कांगड़ा, चंबा और गढ़वाल। मंडी आपके सिलेबस में नहीं है। और जो यहाँ की सबसे बढ़िया कला है वो कौन सी है? तो यहाँ अगर आप देखेंगे तो कांगड़ा कला, कांगड़ा कला यहाँ की सबसे ज़्यादा फेमस कला है और सबसे ज़्यादा सुंदर लघु चित्र पहाड़ी कला में अगर कहीं पे बने हैं तो कांगड़ा में बने हैं और राजा संसार चंद के समय में बने हैं। देखिए दोनों नाम अलग अलग हैं, एक सावंत सिंह है और एक संसार चंद है। सावंत सिंह का संबंध राजस्थान की किशनगढ़ कला शैली से है और संसार चंद का संबंध पहाड़ी कला की आ, आ, कांगड़ा कला शैली से है। ठीक है, इन दोनों राजाओं ने अपने अपने समय में पहाड़ी कला को चरम पे पहुंचाया और राजस्थानी कला को अपने चरम पर पहुंचाया। क्वेश्चन नंबर पाँच है, बसोली और कांगड़ा लघु चित्र शैली पर टिप्पणी दीजिए। तो दो ही कला इसके अंदर इंपॉर्टेंट, इसके अलावा गुलेर भी आ जाती है जो इम्पोर्टेंट है, लेकिन बसोली और कांगड़ा के बारे में पढ़ लेते हैं तो बसोली तो सबसे पहली कला शैली है, ठीक है, जो सत्रहवीं शताब्दी में अस्तित्व में आई, जिससे पता चलता है कि पहाड़ी कला में भी लघु चित्र बने हैं। राजस्थानी शैली की अपेक्षा अगर पहाड़ी कला में देखा जाए तो यहाँ पर प्रकृति चित्रण अधिक हुआ है। राजस्थानी शैली में प्रकृति चित्रण कम हुआ है अपेक्षाकृत पहाड़ी शैली, है ना बेटा। इसके अलावा जो विषय थे बसोली शैली के थे वो थे रसमंजरी, रामायण, गीत गोविंद, रागमाला, लगभग इन विषयों पर बसोली शैली में चित्रांकन हुआ है। कांगड़ा शैली की अगर बात की जाए तो जिस तरह से बहुत सुंदर शैली थी किशनगढ़, उसी तरह से बहुत ही अधिक सुंदर और फेमस और जिसके आधार पर पहाड़ी शैली ने अपना चरम प्राप्त किया वो था कांगड़ा लघु चित्र शैली। ठीक है, राजा संसार चंद के समय पर इसका पोषण हुआ। यहाँ पर बहुत अधिक प्राकृतिक चित्रण हुआ है, दरबारी शान शौकत को दिखाया गया है, व्यक्ति चित्र बहुत अधिक मात्रा में बने हैं। केशव दास इस शैली का जो है प्रसिद्ध चित्रकार है और इसके अलावा जो रसिक प्रिया है केशव दास ने ही चित्रित की है। रसिक प्रिया, राधा कृष्ण, नायक नायिका, ठीक है, हीर रांझा, सोहनी महा महिवाल, यानी कि प्रेमी जोड़ों पर बहुत अधिक मात्रा में चित्र बने हैं कांगड़ा शैली में। ठीक, नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मुगल कला शैली की प्रमुख विशेषता बताइए। कांगड़ा और आपने पहाड़ी लघु शैली पढ़ लिया, बसोली कांगड़ा पढ़ लिया, लेकिन इस चैप्टर में दो चित्र हैं आपके, गोपियों संग कृष्ण जो कि बसोली शैली से हैं और एक चित्र है नंद यशोदा और कृष्ण के साथ गोकुलवासी वृंदावन जाते हुए, ये कांगड़ा शैली से है। सिर्फ इस चैप्टर से दो चित्र ही आपके सिलेबस में हैं। ठीक है, अगर आप चाहें तो उनको पढ़ सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है मुगल कला शैली की प्रमुख विशेषता बताइए। तो मुगल कला, अब राजस्थानी और पहाड़ी तो लगभग एक ही जैसे चित्र थे, बस उनका एरिया अलग था। बसोहली पहाड़ की तरफ की कला है, पहाड़ों की कला है, मतलब पहाड़ी कला मतलब पहाड़ों की कला, और जो राजस्थानी है वो राजस्थान के एरिया की कला। ठीक है, लेकिन मुगल चित्र में ये सब थोड़ा चेंज हो जाता है। क्यों? क्योंकि मुगल चित्रकला मुगल दरबार की कला है और मुगल दरबार हर जगह था, पहाड़ों में भी था, राजस्थान में भी था, दिल्ली में भी था, गुजरात में भी था, ठीक है, महाराष्ट्र में भी था। तो मुगल दरबार की कला है ये और ये शासकों के आधार पर इसका इसका जगह के हिसाब से चयन नहीं होता कि मुगल दरबार दिल्ली की कला या मुगल दरबार आगरा की कला। यहाँ पर हम इस कला को पढ़ते हैं शासनकाल के हिसाब से कि अकबर के शासनकाल की कला, जहांगीर कालीन कला, शाहजहां कालीन कला, इस तरह से मुगल कला को पढ़ा जाता है। इसकी विशेषता ये है कि मुगल कला जो थी वो भारतीय कला और इस्लामी कला का मिश्रण थी। ठीक है, क्या था कि यहाँ पर जो चित्रकार थे वो आए थे बाबर के साथ, बाबर उनको अपने साथ लेके आया था, अबू समद सिराजी और मीर सैयद अली, हुमायूं लाया था अपने साथ, सॉरी मीर सैयद अबुल समद सिराजी और मीर सैयद अली। तो उन कलाकारों ने यहाँ पर आकर, बेहजाद आया था बाबर के साथ, तो उन्होंने यहाँ पर आकर इस्लामी कला की शुरुआत करी और फिर कुछ भारतीय कलाकार फिर उसके अंदर जुड़ गए। भारतीय कलाकार जब जुड़ गए तो उन्होंने भारतीय कला और इस्लामी कला के मिश्रण से जिस शैली को शुरू किया वो कहलाई मुगल कला शैली और इसको अब पूर्णतः भारतीय कला माना जाता है। अब मुगल शैली इस्लामी कला से कैसे, शुरुआत तो इस्लामी कला से हुई लेकिन अलग कैसे हो गई? तो इस्लामी कला की अगर हम बात करते हैं तो इस्लामी कला में कहीं पर भी जीवित जीव का चित्रांकन नहीं किया गया। जीवित जीव से मतलब है कोई भी पशु, पक्षी, मनुष्य की तो बात ही दूर है, जानवर। उनका मानना था कि जीवित लोगों का चित्रांकन अंकन सिर्फ ईश्वर कर सकता है, इस्लामी कला में इनका अंकन नहीं किया जा सकता। तो वहाँ पर सिर्फ नक्काशी, बेल बूटे या कुरान की आयतें, यही सब इस कला में मुख्यतः चित्रित की जाती थी। लेकिन मुगल कला में क्या है, जीवित पक्षियों का भी, पेड़ पौधों का भी, मनुष्य का भी खूब अच्छी मात्रा में चित्रांकन हुआ है। तो और इसके साथ साथ नक्काशी भी की गई है, बेल बूटे भी बनाए गए हैं। तो इस वजह से मुगल कला शैली भारतीय कला और इस्लामी कला से मिलकर के बनी और इस्लामी कला से पूरी तरह से अलग हो गई। ठीक है, ये इस कला शैली की प्रमुख विशेषता है। इसके अलावा ये भी लघु चित्र बने, टेम्परा में बने, राष्ट्रीय संग्रहालय में देखने मिल जाएंगे। ठीक है, ये है मुगल कला शैली। इसके बाद वाला जो प्रश्न है वो है जहांगीर कालीन कला में किन विशेषताओं को समायोजित किया गया था।
सबसे सुंदर जो चित्र बने थे मुगल कला में तो वो बने थे जहांगीर काल में। अगर हम अकबर के काल की बात करें तो अकबर का काल जो था वो संगीत का काल था। इस समय पे बहुत ही ज़्यादा संगीत जो है अपने चरम पर था और चित्र बनने की शुरुआत हुई थी। लेकिन अकबर का बेटा सलीम, जिसको बाद में जहांगीर के नाम से जाना गया, ये बहुत बड़ा कला प्रेमी शासक था और इसके समय पे बहुत अधिक मात्रा में चित्र बने और बहुत सुंदर चित्र बने। इसके बाद जो तीसरा पीरियड आप लोग पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं शाहजहां कालीन कला। तो जो शाहजहां था, शाहजहां की दिलचस्पी चित्र बनाने में नहीं थी, उसकी दिलचस्पी थी इमारतों को बनाने में। तो उसने बहुत सारी मुगल इमारतों को उस वक्त बनाया, लाल किला, ताजमहल, ये सब तो हमको पता ही है, जामा मस्जिद, मोती मस्जिद और काफ़ी चीज़ें शाहजहां ने बनाई। तो चित्र तो बहुत ज़्यादा बनाए शाहजहां ने, लेकिन उनकी जो क्वालिटी थी उसमें गिरावट आ गई। सबसे अच्छी क्वालिटी के चित्र जो बने हैं वो जहांगीर के ही पीरियड में बने हैं, क्योंकि वो खुद भी चित्रों का बारीकी से अध्ययन करता था, खुद भी एक अच्छा चित्रकार जहांगीर होता था। इसका चित्रकारों से बहुत अच्छा मेल मिलाप भी था। कौन सी विशेषताएं? तो मिश्रित रंगों का प्रयोग जहांगीर ने अपने समय में जो चित्र बनवाए उसमें किए। सूफियाना हल्के रंगों का प्रयोग किया, प्रकृति चित्रण बहुत अधिक मात्रा में किया, ठीक है। और तीसरा कि मुगल दरबार से अलग हटकर के विषयों पर उसने चित्र बनवाए। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है मुगल शैली के जो चित्र हैं, कबीर, रैदास, गोवर्धनधारी कृष्ण, दारा शिकोह की बारात, बाज पक्षी विश्रामी पर चित्रों का विवेचन अपने शब्दों में कीजिए। इसके अलावा एक चित्र और है सलीम का जन्म, जो आपके सिलेबस में है और लगभग ये सभी प्रश्न जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं और आपसे पूछे जा सकते हैं। तो कबीर और रैदास चित्र की अगर हम बात करें तो ये शाहजहां कालीन चित्र है, ठीक है। इसके अंदर कबीर और रैदास को दिखाया गया है, कबीर कपड़ा बुन रहे, रैदास ऊपर बैठे हैं, अपना जाप कर रहे हैं, ठीक है। दोनों की हालत जो है वो काफ़ी जर्जर है, ठीक, मतलब जर्जर से मतलब कमज़ोर है, उनकी पसलियाँ दिखाई दे रही हैं, एक ने सर पे पगड़ी बांधी है तो एक ने टोपी लगाई है, ठीक है। इस तरह से कुछ है। और ये सोलह सौ चालीस ईस्वी में इस चित्र को बनाया है फ़कीरुल्लाह खान ने, ठीक है। और आ, किसके शाहजहां का एक पुत्र था दारा शिकोह कहते हैं, उसके गम में ही उसकी मृत्यु ताजमहल में हुई थी, जिसको मार दिया था औरंगजेब ने। औरंगजेब ने वैसे अपने सभी भाइयों को मार दिया था, लेकिन लास्ट में जिसको मारा था वो दारा शिकोह था। और दारा शिकोह बहुत अधिक कला प्रेमी और ऐसे शांत किस्म का व्यक्ति था। तो जब दारा शिकोह की मृत्यु हुई तो शाहजहां को गम लगा और वो भी मारा गया।
तो दारा शिकोह के अनुरोध पर ही इस चित्र को बनाया गया था, कबीर और रैदास चित्र को। टेम्परा विधि से बनाया गया है, राष्ट्रीय संग्रहालय में रखा गया है और लघु चित्र है, कागज पर ही बना है जल रंगों से। सेकंड है आप लोगों का गोवर्धनधारी कृष्ण। तो गोवर्धनधारी कृष्ण जो चित्र है वो मिस्किन ने बनाया है, अकबर के समय का ये चित्र है, टेम्परा तकनीक में बना है और कागज पर ही बना है। इसका समय जो माना जाता है वो पंद्रह सौ पिचासी और नब्बे के आसपास माना जाता है। देखो बेटा, अगर आपको आ, ये एग्जैक्ट टाइम याद नहीं रहता है तो आप लगभग सोलहवीं शताब्दी लिख सकते हो, ठीक है। जरूरी नहीं है आप एग्जैक्ट टाइम बताओ, आप सोलहवीं शताब्दी भी इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। और आ, क्या ही है कि कृष्ण ने अपने उल्टे हाथ के एक छोटी सी उंगली के नाखून पर एक पर्वत को उठा रखा है, उसके नीचे पूरा का पूरा गांव है, मतलब मवेशी भी हैं, गाय भी हैं, भैंस भी हैं, बकरी भी हैं, ठीक है। और जो उनका गांव था गोकुलवासी, सभी गोकुलवासी उसके नीचे हैं, वो एक तरह से इंद्र के प्रकोप से उनको बचा रहे हैं। और श्री कृष्ण जो है उनका जो शरीर है वो नीले रंग का बनाया है, पीले वस्त्र उन्होंने पहने हुए हैं, सर पर मुकुट है। तो यही सब इस चित्र में आपको देखने मिलेगा। तीसरा चित्र है दारा शिकोह की बारात। तो दारा शिकोह की बारात में एक तरफ जो है वो महिला पक्ष, महिला पक्ष कह रही हूँ, एक तरफ तो मतलब जैसे बारात दो तरह से, बारात में दो तरह के लोग होते हैं ना, लड़की वाले पक्ष के और लड़के वाले पक्ष के। तो दारा शिकोह के साथ उसके पिताजी भी हैं, जो शाहजहाँ, जो पीछे नीला नीला सा एक वो प्रकाश पुंज बनाया गया है जिसको आभा मंडल बोल देते हैं। दारा शिकोह ने पीले रंग के वस्त्र पहने हैं, आगे फूलों की वाइट कलर की ऐसे सहरा उसने लगा रखा है, ढोल नगाड़े बज रहे हैं, महिला पक्ष से जो लोग हैं वो उनका स्वागत कर रहे हैं। बारात में पुरुषों की संख्या अधिक है, महिलाओं की संख्या कम है। आकाश में आतिशबाजी हो रही है, पटाखे फूट रहे हैं। हाजी मदनी ने इस चित्र चित्र को बनाया है टेम्परा तकनीक से। और ये वाला चित्र भी आप राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में जाकर के देख सकते हैं, सुरक्षित है। नेक्स्ट है बाज पक्षी। तो बाज पक्षी विश्रामी पर तो ये एक चित्र है जिसको उस्ताद मंसूर ने बनाया जहांगीर कालीन। तो जहांगीर के मित्र ने इसको गिफ्ट में दिया था और बाद में इस बाज को बिल्ली ने खा दिया था, ये मर गया था, उसका बहुत दुख हुआ था जहांगीर को। तो मंसूर ने बनाया, बहुत सुंदर चित्र बनाया, पीले बैकग्राउंड पे बनाया है और चित्र के ऊपर चारों तरफ हाशिया है, जहांगीर पातशाह लिखा हुआ है चित्र में। नीचे की तरफ राइट साइड में देखेंगे तो उत्तम लिखा हुआ है और बाज के साथ लिखा हुआ है बहरी। बहरी इसकी क्वालिटी है, मतलब एक किस्म है बाज की, ठीक है।
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दक्षिणी लघु चित्रकला के उदय एवं विकास पर प्रकाश डालिए। तो दक्षिणी लघु चित्रकला का उदय और विकास कभी हुआ? तो इन सब के बाद, यानी कि जब ये तीनों कला शैलियाँ मुगल, राजस्थानी और उसके बाद और उसके लगभग साथ ही साथ, मतलब सबसे लास्ट तक चली, लेकिन जो उदय उद्भव हो गया था वो सोलहवीं शताब्दी में ही हो गया था, लेकिन सबसे लास्ट तक दक्षिणी कला केंद्र पर चित्र बनते रहे। मुगल में भी खत्म हो गए बनने, राजस्थानी में भी हो गया, लेकिन दक्षिणी कला शैली में लास्ट तक चित्र बनते रहे। इसके जो हैं वो जो केंद्र हैं, चार केंद्र हैं दक्षिणी, जैसे हैदराबाद, अहमदाबाद, है ना, और गोलकुंडा, जहाँ पर ये चित्र बने हैं। तो सोलहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी में बने हैं और जो बनने शुरू हुए थे वो बीजापुर से शुरू हुए थे और बीजापुर में आदिल शाह के दरबार से इन चित्रों का बनना शुरू हुआ था और उसके बाद ये आगे फैल गया कहाँ पे, गोलकुंडा में, अहमदनगर में, हैदराबाद में, और ये इसके चार प्रमुख केंद्र रहे दक्षिणी लघु चित्रकला के। बाकी सब कुछ सेम था, जैसे राजस्थानी मुगल पहाड़ी में चित्रण हुआ है टेम्परा तकनीक से, जल रंग में छोटे आकार के चित्र। बस यहाँ पर जो चेहरे बने हैं वो लगभग सवा चश्म चेहरे बने हुए हैं अधिक मात्रा में। एक चश्म चेहरा भी बना है, लेकिन सवा चश्म चेहरे की अधिकता अधिक है। सवा चश्म और एक चश्म क्या होता है? एक चश्म चेहरा यानी चित्र के अंदर सिर्फ एक आंख का दिखना, और सवा चश्म मतलब सवा आंख का दिखना। डेढ़ आंख दिख रही है तो डेढ़ चश्म, और दो आंखें दिख रही हैं तो पूरा गोल चेहरा, जिसको हम दो चश्म बोल देते हैं। दक्षिणी कला की प्रमुख विशेषताएं, तो यही सब विशेषताएं हैं इनकी। सवा चश्म चेहरा, लयात्मकता, कोमलता, त्रिआयामी प्रभाव, इमारतों का चित्रण, लंबे गोरे स्त्री पुरुष, ठीक है, स्पष्ट तीखी नैन नक्श, पर्याप्त गोलाई लिए हुए ललाट, है ना, पतली कमर, और प्राकृतिक चित्र चित्र भी अधिक मात्रा में मानवों के साथ यहाँ पे बनाए गए। तो यही सब दक्षिणी कला की प्रमुख विशेषताएं भी हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चांद बीबी पोलो खेलते हुए हजरत निजामुद्दीन औलिया व अमीर खुसरो। ये आपके दक्षिणी शैली के चित्र हैं जो आपके सिलेबस में हैं। तो चांद बीबी पोलो खेलते हुए जो चित्र है वो गोलकुंडा कला शैली का है, टेम्परा तकनीक में बना है, ग्रीन कलर का बैकग्राउंड है पीछे, यानी कि कोई पार्क है, कोई ग्राउंड है जहाँ पर वो लोग ऐसे खेल रहे हैं, और पीछे कुछ उनका राजमहल इमारतें बन रही हैं जो कि हमें वाइट और पीले रंग से दिख रही हैं। तो यहाँ पर चार घोड़े हैं, चार महिलाएं हैं और उनके साथ एक उनको खिलाने वाला व्यक्ति भी है जो ऐसे बीच ग्राउंड में खड़ा है और उनको निर्देश दे रहा है कि लगभग कैसे खेलना है। ठीक है, चारों घोड़ों का रंग अलग है, चारों राजकुमारियों ने अलग-अलग परिधान पहने हुए हैं अलग-अलग रंग के। इसके बाद नेक्स्ट है हजरत निजामुद्दीन औलिया व अमीर खुसरो। अगर हम इस चित्र की बात करें तो बहुत ही रूहानी सा ये एक चित्र है, बहुत शांत वातावरण में बनाया गया है, हैदराबाद शैली का चित्र है। टेम्परा तकनीक में राष्ट्रीय संग्रहालय में आप लोग देख सकते हो और इसका समय है लगभग 18वीं शताब्दी, यानी 1750 से लेकर के 1770 का ये समय है। किसका? हजरत निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो। तो हजरत निजामुद्दीन औलिया एक पेड़ के एक छत पे बैठे हुए हैं दोनों बेसिकली, और पीछे से एक पेड़ भी दिख रहा है, नीला आसमान दिख रहा है। हजरत निजामुद्दीन औलिया निजामुद्दीन औलिया जो हैं वो मतलब हरे रंग की वेशभूषा में लंबी सी दाढ़ी है। अमीर खुसरो एक वाद्य यंत्र लेकर के उनके पास बैठे हुए हैं, कोई गहन चर्चा कर रहे हैं या अपना संगीत सुना रहे हैं, कुछ इस तरह का चित्र बनाया गया है। अब हमारा जो नेक्स्ट आ जाता है वो है बंगाल शैली। यहाँ से लगभग हमारा सिलेबस अलग हो जाता है, है ना। बंगाल शैली का उदय कब और कैसे हुआ? तो क्या हुआ कि ये जो शैलियाँ हमने अभी पढ़ी, राजस्थानी, मुगल, पहाड़ी, दक्षिणी, इनका ह्रास हो गया, ये लगभग ख़त्म हो गई। किस कारण से? क्योंकि हमारे यहाँ पुर्तगाली सेना आ गई, अंग्रेज लोग आ गए, व्यापार के माध्यम से आ गए और फिर उन्होंने इन रजवाड़ों को, छोटे-छोटे रजवाड़ों को ख़त्म कर दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो गई। तो अब जो वो चित्र बनवा रहे हैं वो अपनी पसंद के बनवा रहे हैं। पहले तो राजा ने उनको संरक्षण दे रखा था, राजा उनको सैलरी देते थे चित्रकारों को, चित्रकार चित्र बनाते थे। अब वो सब चीज़ें ख़त्म हो गई। अब ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई, उनके पास अपने चित्रकार हैं, अपने रंग हैं, अपना कागज़ है और अपने चित्रों के विषय हैं। ऐसे में वो यहाँ पर जो कुछ चित्रकार हैं उनसे चित्र बनवा रहे हैं अपनी पसंद के, अपनी तकनीक में। उनका मानना है कि यहाँ की जो कला है वो अच्छी नहीं है और जो हमारे यहाँ की कला है वो बहुत ही बढ़िया है। ऐसे में हमारे यहाँ की कला को एक दर्जा दिलाने के लिए, अपना दर्जा, अपना मुकाम हासिल कराने के लिए, अपनी कला की पहचान कराने के लिए जो कला अस्तित्व में आई वो कहलाई बंगाल चित्र शैली। ठीक है, और इसका उदय कब हुआ, कैसे हुआ? तो लगभग 20वीं शताब्दी के आरंभ में। 20वीं शताब्दी से मतलब 1900 वाला समय जब चल रहा होता है, उस समय इसकी इसका उदय हुआ। कैसे हुआ? तो कैसे हुआ? अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रयासों से हुआ। अवनींद्रनाथ टैगोर कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर के भतीजे होते थे, यानी कि बड़े भाई के बेटे होते थे। शांति निकेतन में रहते थे। शांति निकेतन कलकत्ता में था। शांति निकेतन एक बड़ा विश्वविद्यालय था जहाँ पे बहुत सारे लोग पढ़ाई करने आते थे। उसी जगह पर अवनींद्रनाथ टैगोर ने भी प्रोफेसर ईवी हेवेल की प्रेरणा से, ईवी हेवेल कौन थे? ईवी हेवेल कलकत्ता स्कूल के प्रिंसिपल थे। वही कलकत्ता स्कूल जहाँ पर पढ़ाई की जाती थी अंग्रेजी कला की, उस विश्वविद्यालय में ईवी हेवेल प्रिंसिपल थे। तो उन्होंने, क्योंकि अवनींद्रनाथ टैगोर की फैमिली भी बहुत ज़्यादा ऐसे पैसे वाली फैमिली होती थी उन दिनों, उनका रुतबा था, राजनीति में उनकी पकड़ थी, तो इस वजह से बड़े-बड़े लोगों का आना जाना उनके घरों में होता था। ऐसे ही अवनींद्रनाथ टैगोर की मुलाकात हुई किससे? ईवी हेवेल से। क्यों हुई? क्योंकि उनके चाचा जी का पहले से ही एक विश्वविद्यालय था शांति निकेतन, और वो दूसरे विश्वविद्यालय के प्रिंसिपल थे, तो आपस में बातचीत हो गई। तो उन्होंने उनको प्रेरणा दी कि वो एक कला स्कूल की स्थापना करें। तो उन्होंने शांति निकेतन में ही एक विभाग बना दिया। जैसे यूनिवर्सिटी में विभाग बने होते हैं बायोलॉजी का, केमिस्ट्री का, तो इसी तरह से उन्होंने एक विभाग बना दिया कला का। वहाँ पे वो कला की शिक्षा देने लगे। ठीक है, तो इस तरह से उदय हुआ बंगाल चित्र शैली का। और किसने किया? अवनींद्रनाथ टैगोर ने किया। अब उनसे शिक्षा कौन लेने आए? तो उनके उनसे जो शिक्षा लेने आए वो थे गगेंद्र सॉरी नंदलाल बोस, असित कुमार हलदर, क्षितिजनाथ मजुमदार, शैलेंद्रनाथ डे। तो ये सारे उनके शिष्य थे जिन्होंने शिक्षा ली अवनींद्रनाथ टैगोर से और बंगाल शैली को आगे बढ़ाया। उसके बाद बात आ जाती है कि बंगाल शैली की प्रमुख विशेषताएं क्या थी। तो बंगाल शैली की विशेषता थी कि यहाँ पर जो चित्र बने हुए हैं वो प्रेरित थे अजंता कला से, राजस्थानी कला से, मुगल कला से। इनकी जो रेखाएं थी वो प्राचीन कलाओं से ली गई थी, लेकिन विषय चित्रकार के अपने थे, वो अपने ही विषयों पर चित्रांकन कर सकते थे, लेकिन आ, आ, उनको बनाना उनको इसी तरीके से था जिस तरह से राजस्थानी, मुगल या पहाड़ी में चित्र बनाए गए हैं। और इसके अलावा एक वॉश टेक्निक है, वॉश टेक्निक, ये बंगाल शैली की प्रमुख विशेषता है। ठीक है, जैसे टेम्परा टेक्निक तो लघु चित्र शैली की प्रमुख विशेषता है, इसी तरह से वॉश टेक्निक प्रमुख विशेषता है बंगाल शैली की।
ये अवनींद्रनाथ टैगोर ने सबसे पहले लाया यहाँ पे और उन्हीं की मूलतः ये कला इंडिया में मानी जाती है। इससे पहले ये जापानी लोग इस तकनीक को यूज़ करते थे और चित्र बनाते थे, जो उन्होंने जापानी आर्टिस्ट से ही सीखी थी, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने अपने शिष्यों को सिखाना शुरू किया। अग्रणी कलाकार कौन-कौन थे बंगाल शैली के? तो सबसे पहले तो अवनींद्रनाथ टैगोर ही हो गए, और फिर अवनींद्रनाथ टैगोर के जो उनके सबसे प्यारे शिष्य थे नंदलाल बोस हो गए, असित कुमार हलदर, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी, शारदा चरण उकील, शैलेंद्रनाथ डे, रविशंकर रावल, अब्दुल रहमान चुगताई, के वेंकटप्पा। तो इसमें से कोई भी अगर चार पांच नाम आपको याद हो जाएं तो वो बंगाल शैली के अग्रणी कलाकार थे। अवनींद्रनाथ टैगोर की भूमिका के बारे में तो अब आपको पता ही चल गया होगा कि उन्होंने भारतीय कला का जो अस्तित्व था वो वापस से उनको पहचान दिलाई ईवी हवेल की प्रेरणा से। ईवी हवेल ने भी भारतीय कला के जो आधुनिक कला थी उसके विकास में भूमिका निभाई। उन्होंने अवनींद्रनाथ टैगोर को प्रेरित किया कि वो भारतीय कला को किसी भी तरह से लोगों के सामने लेकर के आएँ और एक कला विद्यालय की स्थापना करें। यात्राकांत और राधिका चित्र जो बंगाल शैली के चित्र हैं, तो यात्राकांत चित्र अवनींद्रनाथ टैगोर का ही है, है ना। जब उनके चाचा जी रविंद्रनाथ टैगोर की मृत्यु हो गई थी तो उस पर उन्होंने एक चित्र बनाया था जिसके अंदर एक ऊँट है जो भारी बोझ से दब चुका है, है ना, और उसने अपने आगे के घुटने दोनों ज़मीन से टिका दिए हैं, है ना। जीवन संध्या इस चित्र को भी नाम, इस नाम से भी जाना जाता है और ये अवनींद्रनाथ टैगोर की ज़िंदगी का अंतिम चित्र था। वॉश तकनीक में बना हुआ था। इसके बाद उन्होंने अपनी तुलिका को त्याग दिया क्योंकि उनका बहुत ही ज़्यादा लगाव था अपने चाचा जी के साथ। राधिका चित्र जो है वो चुगताई का चित्र है। पीले रंग की ओढ़नी में, दीप की रोशनी में एक चित्र बनाया है चुगताई ने वॉश तकनीक में, जिसके अंदर एक महिला इंतजार कर रही है अपने प्रेमी का, ठीक है। पीला और नारंगी रंग की अधिकता है। बहुत ही कोमल रेखांकन और रंगांकन इस चित्र में किया गया है। फोर्टीन क्वेश्चन है, भारतीय किसान नामक कृति की ख्याति का क्या कारण है बताइए। नंदलाल बोस के विषय में चर्चा कीजिए। तो नंदलाल बोस अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रिय शिष्य थे। अवनींद्रनाथ टैगोर की मृत्यु के बाद उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ इकतालीस के बाद नंदलाल बोस ही शांति निकेतन में प्रिंसिपल बने, ठीक है। और उन्होंने एक चित्र बनाया था भारतीय किसान। ये एक कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। कांग्रेस क्या है, राजनीति में उन दिनों एक पार्टी थी हमारे यहाँ पे जिसका मकसद था ब्रिटिश शासन को हटाना, ख़त्म करना और इंडियन शासन जो कि कांग्रेस था उसको स्थापित करना। तो वो अधिवेशन करती थी पांडाल में, हरिपुरा पांडाल में फिर उसने एक अधिवेशन किया था और वहाँ पर उसने चित्र बनाया था उस पांडाल में भारतीय किसान, जो कि लोगों की उस समय किसान ज़्यादा होते थे, खेती ज़्यादा करते थे, उसी से पालन पोषण होता था। तो एक तरह से ग्रामीण परिवेश पर आधारित वो चित्र नंदलाल बोस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आप लोगों का, भारत माता चित्र किन चित्रकारों ने बनाए थे, उसमें क्या प्रदर्शित किया था? तो सबसे पहले भारत माता चित्र बनाया था तो वो अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही बनाया था, ठीक है। अवनींद्रनाथ टैगोर के बाद अमृता शेरगिल ने भी एक भारत माता का चित्र बनाया था, शैलेंद्रनाथ डे ने भी बताया था। तो उन्होंने अपने चित्रों में क्या-क्या डिफरेंस रखा था वो चीज़ आप यहाँ पे बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, स्वतंत्रता के लिए किए जा रहे आंदोलन में किन कलाकारों ने सहयोग किया था तथा कैसे? तो बंकिम चंद्र चटर्जी हैं जिन्होंने वंदे मातरम लिखा था। इसके अलावा बहुत सारे लेखक हैं जिन्होंने ओजपूर्ण गीत लिखे थे, गाए थे। बहुत से चित्रकार हैं जिन्होंने चित्र बनाए थे, जैसे नंदलाल बोस ने ही हरिपुरा पांडाल में कृषक का चित्र बनाया, ठीक है। तो इसी तरह से कलाकारों ने योगदान दिया। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की संरचना का प्रतीकात्मक विश्लेषण तो कैसा है? तीन रंगों पर आधारित तिरंगा है, तीन बाय दो का उसका रेशियो है, लंबाई तीन और चौड़ाई दो रेशियो रहता है। ऊपर नारंगी, बीच में सफ़ेद और लास्ट में हरा। नारंगी रंग वीरता का प्रतीक, हरा जो है वो आ, आ, एक तरह से विस्तार का प्रतीक, सफ़ेद रंग शांति का, बीच में चौबीस तीलियों वाला चक्र है नेवी ब्लू कलर का, ठीक है, जो दिन के चौबीस घंटों को दिखाता है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट है भारत के राष्ट्रीय ध्वज के विकास की चरणबद्ध व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले उन्नीस सौ छह में बना, फिर उन्नीस सौ इक्कीस में बना, फिर उन्नीस सौ छियालीस में बना, जो कि बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में लहराया गया, ठीक है। तो एक बार चरखा था, आठ फूल थे, ठीक है, वही सब कि उन्नीस सौ छह में तिरंगा कैसा दिखता था, उन्नीस सौ इक्कीस में कैसा दिखता था और अब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से कैसे दिखता है। इसके अलावा उन्नीसवां प्रश्न है आपका कि अपने पाठ्यक्रम में सम्मिलित किसी मूर्ति शिल्प के विषय वस्तु के निरूपण में उसके मूर्तिकाल कहाँ तक सफल रहा, उसके उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो कोई भी मूर्ति है, जैसे श्रम की विजय मूर्ति देवी प्रसाद राय चौधरी ने बनाई है, तो कहाँ तक किया, तो उन्होंने बहुत अच्छा उसको मतलब निरूपण किया है मूर्ति शिल्प का, जो वो बनाना चाह रहे थे वो उसमें दिख रहा है। श्रम करते हुए व्यक्ति दिख रहे हैं, उनकी मेहनत नज़र आ रही है, उनके शरीर के अंग प्रत्यंग पे जो मांसपेशियां उभर रही हैं, जैसे कोई व्यक्ति श्रम करता है तो उस वक्त उसका शरीर पसीनों में होता है, वो सब उस मूर्ति शिल्प को देख करके लग रहा है।
ठीक है, तो इस तरह से आपको उसका जवाब देना है। इस तरह से क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है कि निम्नलिखित कृतियों पर टिप्पणी दीजिए। राम समुद्र का मानमर्दन करते हुए राजा रवि वर्मा, इस चित्र को पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। माँ व बच्चा यामिनी राय का चित्र है, बहुत ही ज़्यादा टेम्परा तकनीक में बना हुआ है, बहुत ज़्यादा फेमस चित्र है, इसको आपको पढ़ लेना है। यामिनी रॉय के बारे में पढ़ लेना है। इन सारे चित्रों का मैंने बेटा विवेचन अपनी वीडियोज़ में दे रखा है बहुत अच्छे से, मैं वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगी, वहाँ से आप लोग इसको देख लीजिएगा। हल्दी पीसने वाली अमृता शेरगिल का चित्र है, मदर टेरेसा एम एफ हुसैन का है। दीवारों से सरोकार एक ग्राफिक प्रिंट है अनुपम सूद का। बच्चे सोमनाथ होरे का एक ग्राफिक प्रिंट है। ये सभी जो हैं बहुत ही ज़्यादा ऐसे इम्पोर्टेंट हैं जिनके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। श्रम की विजय देवी प्रसाद राय चौधरी का है, संथाल परिवार, राम किंकर बैज की मूर्ति शिल्प है, श्रम की विजय भी मूर्ति शिल्प है, और अनसुनी चीखें अमरनाथ सहगल की है। आ, बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर पेपर में भी आई थी। ठीक है, ये भी एक मूर्ति शिल्प है। तो ये आ, आ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो मैं लेकर के आई थी आप लोगों के लिए एग्ज़ाम से पहले। होप की वीडियो आपको काफ़ी यूज़फुल रहा होगा और इस वीडियो में से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में आपको मिलेंगे। और इसके साथ ही साथ आ, ये सारी जो टॉपिक्स हैं इनको मैंने ऐसे पर्टिकुलर वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया हुआ है, आप वहाँ पर भी जाकर देख सकते हैं। वीडियो आपके लिए कितना यूज़फुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा आपको कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए एग्ज़ाम से पहले वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दें। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। जिस जब आप पेपर दे करके आओगे तो आपको मिलेगा पूरे पेपर का सॉल्यूशन शिक्षा प्रवाह पे। Thanks for watching guys.